हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बॉर्डर ब्लाउज़ की कटिंग। यहाँ पे लिया है मैंने ब्लाउज़ का पीस, ये बॉर्डर वाला है। देखिए दोनों साइड में ये बॉर्डर दिया है। इसकी हम कटिंग करेंगे बहुत ही सिंपल तरीके से। तो सबसे पहले हमें इस तरीके से इसे खोल के रख लेना है। इस तरीके की बॉर्डर जो होती है सिलने में कटिंग करने में दिक्कत आती है। तो सबसे पहले हमें एक साइड का बॉर्डर क्या करना है, कट कर लेना है। कट करके हमें एक साइड का बॉर्डर निकाल देंगे और दूसरी साइड वाला जो बचेगा उसको हम स्लीव्स में डालेंगे और इसको जो है बैक में डालेंगे। तो ऊपर से हम ज्वाइंट करेंगे। तो सबसे पहले हमें कट करके इसे निकाल लेना है। अब इस तरीके से हमें कटिंग करने में आसानी भी होगी और उसे हम बाद में अटैच कर लेंगे। तो सबसे पहले हमें बैक पीस की कटिंग करना है। तो इस तरीके से हमें खोल के रख लेना है और फोल्ड करके। तो हम बैक पीस की कटिंग करेंगे तो इसकी लंबाई हम लेंगे फिफ्टीन इंच। मुझे तैयार चाहिए थर्टीन पॉइंट फाइव इंच, तो हम फिफ्टीन इंच रख रहे हैं। तो यहाँ से हम दोनों साइड में फिफ्टीन इंच पे निशान लगा लेंगे। स्केल से सीधा कर लेंगे। इसको हम कट करके पहले पीस को निकाल लेंगे, फिर इसके बाद हम निशान लगाएंगे। देखिए इस तरीके से मैंने कट करके इसको रख लिया। अब यहाँ से हम लेंगे शोल्डर की नाप। तो शोल्डर मेरा रहेगा 5.5 इंच। तो यहाँ हम 5.5 इंच पे एक मार्क करेंगे और नेक रखेंगे सवा दो इंच। तो यहाँ पे मैंने सवा दो पे निशान लगाया है। यहाँ से हम लेंगे आर्म होल सिक्स इंच। यहाँ से हम आर्म होल की गोलाई जो है सिक्स इंच रखेंगे। यहाँ से नेक बैक साइड का है नेक, तो मेरा रहेगा एट पॉइंट फाइव इंच। आप और डीप रखना चाहते हैं तो आप अपने हिसाब से बढ़ा घटा सकते हैं। तो मैं रख रही हूँ five point sorry eight point five inch. और यहाँ से लेंगे हम इसका जो नेक का जो होल होगा वो यहाँ से रहेगा थ्री इंच। इस तरीके से इंच टेप को रखना है, इसे सीधा कर लेना है। और यहाँ से चेस्ट रखेंगे nine point five inch, two inch margin के लिए। अब यहाँ से लेंगे हम वन इंच। इसका राउंड सा शेप देने के लिए वन इंच लेंगे। और यहाँ से हमें इंच टेप को रखना है और इसका हमें आधा लेना है, आधा करना है। तो यहाँ से हम आधे पे निशान लगा लेंगे। यहाँ से लेंगे वन पॉइंट फाइव इंच और यहाँ से हम इसको राउंड सा शेप देंगे इस तरीके से। नेक में भी हम इस तरीके से शेप देंगे।
अब यहाँ हम टक्स के लिए निशान लगाएँगे। तो ऊपर से हम पहले इस तरीके से रख के देखेंगे। यहाँ से लेंगे हम इसका सेंटर, जितना भी होगा इस तरीके से हमें इसे सेंटर लेना है इसका। अब यहाँ से हम इंच टेप को रखेंगे और यहाँ से लेंगे टक्स का निशान लगाएँगे हम टेन इंच से। यहाँ से हम नीचे लाइन सीधे कर लेंगे। दोनों साइड से लेंगे हाफ हाफ इंच। इस तरीके से हमें मिला लेना है इसको। अब यहाँ से हम कमर का निशान लगाएँगे तो कमर है seven point five inch, fifteen का आधा करेंगे तो सेवन पॉइंट फाइव इंच आएगा। तो यहाँ पे हम निशान लगा लेंगे। वन इंच जो मैंने टक्स लगाया है उसका लेंगे, जो मैंने ये टक्स लगाया था उसका ये वन इंच, और यहाँ से मार्जिन के लिए वन पॉइंट फाइव इंच। अब इसको हम यहाँ से सीधा कर लेंगे, निशान लगा के सीधा कर लेंगे। अब इसकी हम कटिंग कर लेंगे। इस तरीके से ये बैक पीस की निशान लग चुकी है। और यहाँ से लेंगे हम ऊपर का हाफ इंच। इस तरीके से नेक की साइड में डाउन करना है। डीप नेक रहेगा तो नेक की साइड में डाउन करेंगे, अगर डीप नहीं रहेगा तो आर्म होल की साइड में आप डाउन करेंगे हाफ इंच। तो इसको हम कट कर लेंगे। बैक पीस की कटिंग इस तरीके से हम कर लेंगे। देखिए बहुत ही इजी तरीके से मैंने बैक पीस की निशान लगाई और कटिंग भी की। अब हम फ्रंट पीस की कटिंग करेंगे। तो देखिए इस तरीके से ये कट के तैयार हुआ है। बैक नेक देखिए एकदम बिल्कुल इस तरीके से परफेक्ट कटिंग होगा। अब हम यहाँ पे फोल्ड करके रखे हैं फ्रंट पीस की कटिंग के लिए। तो सबसे पहले हमें हाई हुक के लिए यहाँ पे निशान लगा लेना है हाफ इंच पे। इस तरीके से हम हाफ इंच पे निशान लगा लेंगे। अब बैक वाली पीस लेंगे और इसके ऊपर रखेंगे। हाफ इंच को जो मैंने हाफ इंच पे निशान लगाया उसको छोड़ के फिर इस पीस को रखना है। देखिए इस तरीके से उस लाइन के किनारे रखना है आपको। देखिए इस तरीके से हम अच्छे से इसको रख के बराबर कर लेंगे कपड़े को। अब यहाँ से हम निशान लगा लेंगे। इस तरीके से हमें निशान लगा ले, लगा लेना है चारों तरफ। यहाँ से इसको हम रख के सीधा कर लेंगे। यहाँ से हम नेक लेंगे। फ्रंट नेक रहेगा मेरा सिक्स इंच। पहले हाफ इंच पे निशान लगा के सिक्स इंच का हम इस तरीके से निशान लगाएंगे। लाइन सीधी कर लेंगे, बैक पीस को हटा देंगे। यहाँ से आर्म होल सिक्स इंच, इसको हम सीधा कर लेंगे। यहाँ से इसे मिला लेंगे।
यहाँ से हम इसका सेंटर लेंगे। अब यहाँ से हम हाफ़ इंच से भी थोड़ा सा कम इस तरीके से हमें अंदर की साइड में लेना है। यहाँ से लेंगे वन इंच, बैक वाले पीस में वन पॉइंट फाइव इंच और फ्रंट वाले में वन इंच। यहाँ से इस तरीके से हम इंच टेप से निशान लगाएँगे और फिर यहाँ से हमें राउंड सा शेप देना है। इस तरीके से हमें निशान लगा लेना है इसमें। यहाँ से हाफ़ इंच इस तरीके से हम नीचे लगा लेंगे नीचे साइड में और यहाँ से इस तरीके से हम अच्छे से इसे मिला लेंगे। इसमें नेक में लगाएँगे वन इंच, राउंड सा शेप देंगे। अब यहाँ से हमें इसका सेंटर लेना है। इस तरीके से इसका हम सेंटर लेंगे। यहाँ से हमें बेल्ट के लिए जो निशान लगाना होगा, यहाँ से लेंगे हम ट्वेल्व पॉइंट फाइव इंच पे हम एक मार्क करेंगे। यहाँ से हमें ऊपर से ट्वेल्व पॉइंट फाइव के लिए हमें एक मार्क करना, देखिए वहाँ पे एक मार्क कर लिए। सबसे पहले हमें क्या करना है, इधर वन इंच एक्स्ट्रा लेना है। फ्रंट वाले पीस में वन इंच नीचे भी बड़ा होता है और साइड में भी हमें वन इंच एक्स्ट्रा लेना होता है और इसे हम मिला लेंगे। अब इसकी कटिंग कर लेंगे पहले, फिर इसका हम बेल्ट का और टक्स का निशान लगाएँगे। देखिए इस तरीके से इसका हम कटिंग कर लिए, बेल्ट का निशान लगाएँगे। तो यहाँ से हम देखेंगे कि नीचे कितना आ रहा है, थ्री इंच आ रहा है तो थ्री इंच पे इधर भी हम निशान लगा लेंगे। इसमें थोड़ा फ्रंट वाले पीस में कपड़ा कम पड़ रहा है तो हम नीचे बेल्ट में थोड़ा सा कपड़ा अटैच कर लेंगे नीचे फोल्ड करने के लिए। तो देखिए यहाँ से फिर इस साइड में हमें नाप के पूरा बराबर देख लेना है। फिर इस तरीके से हम निशान लगा लेंगे और इसकी लाइन सीधी कर लेंगे। अब यहाँ से लेना है हमें वन इंच से थोड़ा सा कम, यहाँ पे हम निशान लगा लेंगे। यहाँ से इस तरीके से हमें थोड़ा तिरछा करके लेके जाना है और इस तरीके से हमें इसका निशान लगाना है। अब हम टक्स का निशान लगाएँगे। यहाँ टक्स का निशान लगाने के लिए पहले हम लेंगे नाइन इंच, नाइन इंच पे एक मार्क करेंगे।
अब यहाँ से हमें 1.5 इंच छोड़ना है, फिर निशान लगा लेना है। इस तरीके से हम सारे वीडियो में इसी तरीके से हम निशान लगाना बताते हैं। 1.5 इंच छोड़ेंगे, इस तरीके से हम निशान लगा लेंगे। इस तरीके से टक्स लगाने पे बिल्कुल परफेक्ट तरीके से इसका शेप आता है। तो यहाँ से देखिए हम इस तरीके से इसमें निशान लगा लेंगे चारों तरफ। देखिए इस तरीके से इसमें टक्स का निशान लग गया। अब यहाँ हम स्टिच करने के लिए जो निशान लगाते हैं वो लगा लेंगे हाफ हाफ इंच पे दोनों साइड और मिला लेंगे। सब में हम इसी तरीके से निशान लगा लेंगे। और एक जो साइड वाला है उसमें हम थोड़ा सा हाफ इंच से कम टक्स जो लगाए हैं उसको हम हाफ इंच से कम उसमें स्टिच करते हैं, तो इसीलिए उसमें हम निशान नहीं लगाए और इसकी अब हम कटिंग कर लेंगे। देखिए यहाँ पे हम इसको कट कर लिए। देखिए बेल्ट ब्लाउज़ की कटिंग हो चुकी है, ये बैक पीस है। प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको मेरा ये ब्लाउज़ की कटिंग कैसी लगी।